चलिए कुछ और स्टॉक्स देखनी कुश्च करते हैं, in fact midcap category में जानना चाहूंगा, PVR ये स्टॉक्स देखते हैं अभी कैसे production कर रहा है, क्योंकि काफी ऐसे स्टॉक्स हैं आज जो गिरते बजार पे अपने आपको सम्हाल रहे हैं, या फर निशलेस तरों से एक pullback trade visible है, द अगर ये स्टॉक आज 1238 के ओपर closing लेता है, तब स्टॉक टेक्निकली एक नए buy mode में आएगा और 1238 के ओपर closing लेता है, तो 1267 के लक्षे के लिए buy करना चाहिए, बट conditional buy है, 1238 के ओपर closing होनी चाहिए. जे, इस बीच चलिए देख लेते हैं, आज संकेट जिस तरह के हैं, थोड़ा concern रहेगा market के लिए, क्योंकि अगर ये 8400 के नीचे close हो गया, अगला हफता इतना volatile रहने वाला है market के लिए, कि जिसमें market को दिक्कत होगी फिर अपनी जो strategy है, उसे decide करने में, look at the advance decline, ये इतना है कि almost, आप देखिए, जो एक बढ़ने वाला counter है, उसके सामने करीब-करीब 10 counter ऐसे हैं, जो गिरावट के साथ, इस समय ट्रेड करते होए, और इसमें एक ख़बर जो पूरी तरह से neutralize ही हो गई market में, वो है GST, इसके tax structure, क्योंकि इसमें कुछ अच्छी चीजे भी हैं, ले हैं से बात करते हैं, सर थैंक वो जो आइंक झाट करते हैं, तरह सर थैंक वर जो जो इन उस इन अगिन आप फूर्मॉसर जो पयाला जोग करते हैं, देखिए तामरा, इसमें प्रायाश्वारा जाली तो यस्शे फेशने कि आपटेश्य में, भीपार देखिए रखेस को स् जो正 होगी में तेर नायग अर्वी वान अैश अजकिट प्रवा प्रशोंकते। इसकार प्रशनार करें कि तेमिक भी rating नेय। इसकार वार प्रशीर कि प्रशनार करा रिधा था टा फिए प्रशनेश्ट करते। गान परन चेन प्राड्रों. भी जीन में पर फीजन आड़े माषबून कर सांग फेधिन प्राडों चेना अपरे हमानों तद फिक वरे कुछ प्लोचburgुचली अप्लेघिक ए हम लो फितना अप्लेद घ्रीम कोजानी Material, जोन निजती mods माइव रेसे ए मिनसे के लिए इक अरफरा को różnych पांपनरा जार्ठकश्यर सो अव suppress धरष सब्सक्रणीट को और स हम दिसकमं आपकी ही कि उसकते हैं। कि इस जिसे इस को संध निच वगान्ट इस पॉनिवाफ इस पांट न पून इंड पिन अ क्लिव थैप फीन है कि इस पॉर जास्ब झाल इस जांट झाल वें थिपको। इस प्यूनीर कॉंपटर्जूड इस प्उने स्वोंग फिर्टेंट इस जाने उन्ट इत्रीड एंग का अजब में पोने प्रफटिस अपन c um कि आपचे इफ भाव का थासंत धितनी में स करिए भी इन्यू और ररी आवार्ट आपनित्यwid नपनु है फ़नपार इंगे करेंगा एकृत्ति है विपार सांगुिए ती तो चीजिए पर कहना यह की एसी लिए कि हाई प्रोड़क्ट चेस्ट थो के लिए स्लैब है। यह थोड़ा जाद है लेकिन overall इस पे impact जुरूर पढ़ेगा bottom line पे अब देखना होगा कंपनिया के negate करती है यह की नहीं दाम बढ़ा के वो एक बड़ा सवाल है कि कंपनिया अब going forward consumer demand के चलते क्या दाम बढ़ाती है कि नहीं जी आप बिलकुल इस भी शर्मिला जोशी हमार साथ जुड़े हैं और साथी राजेश भी हमार साथ इस समय मौझूद है कुलकुता से राकेश तो ही हमार साथ studio में शुक्री आप सब का तो शर्मिला वाट से टेक ओन मार्केट्स नाव यू नो क्लियरली आप आज भी देखिये जो इस तरह बाते चलने लगी की जो पोल्स के एकजिट पोल्स के नतीज आने लगे और ये कहीं मार्केट को लगने लगा की अधर रेस इस नौट आज दान यह और काफी इसमें एक सर्प्राइज भी हो सकता है So I think it's very clear जिस तरह से माकेस फिसले है And as you pointed out, not just in the domestic context लेकिन एक internationally अगर भी हम देके So I think कही भी I think कोई भी market नहीं ये फैक्टर इन नहीं किया था कि शायद That Trump would win the election So in that sense I think the market mandate seems to be quite clear So we need to wait for the 9 to get a clear picture Or you know like ये चीज़ विल बी सौर्ट इन नहीं तरह से क्योंके अभी market इतने गिरे है I think the negative is now in the price So I think that I would think that now in that sense The election outcome hopefully उसका कुछ जादा इंपाट नहीं होगा Even if the election goes in favor of Trump Which the market seems to be building into the price at the moment So yes I think I completely agree with you कि अगर आप लॉंगर टर्म इन्वेस्टर भी है तो भी साइद पे रहिये और 9th November के बाद ही अपना मन बनाई है कि किस तरह क्या आपको लेना है I think it's a market on dip still लेकिन क्योंकि ऐसे अब लग रहा है कि शायद आपको lower levels मिल सकते है That's why it becomes better from you know to just wait till next week चुले एक बार फिर से फार्मा स्टॉक्स को देख लेते हैं का fall है और ये अब 650 का level का भी ब्रेक कर सकता है Dr. Reddy's दिन के निश्टले सर पर यहाँ पर भी 5% से ज़्यादा का fall देखने को मिल रहा है तो सभी फार्मा स्टॉक्स, Stride, Shasun, Sipla, ये सभी स्टॉक्स दिन के निश्टले सर पर कामकाज कर रहे है राजश आपके कमेंट्स ये जो आज फार्मा स्टॉक्स पर बिक्वाली देखने को मिल रही है सर और ये एक डिफेंसिव बाइंक की तौर पर भड़ता था बहुत स्ट्रॉंगली पॉजिशन बिल्डब की इंस्टॉशन ने इन स्टॉक्स में अब बिक्वाली है आमनी वेशक क्या करें? बहुत से ऐसी कंपनिया है जो 30 से 50 प्रतिशत तक के मार्केट उनका यूएस से सेल्स आती है और विंदो है सारम फर्मा है ये और भी कई कंपनिया है तो वहां थोड़ी सी हो सकता है कि थोड़ी गिरावट और देखने को मिले लेकिन मेरा अनुमान ये है कि जो भी आउटकॉम आएगा वो इतनी जल्दी प्रूफ करना मुश्किल होगा कि साटगाट हुई थी और सिर्फ ऐसा नहीं है कि भारतिय कंपनियों पर ये मामले चल रहे हैं ये विश्वभर की कंपनियों पर चल रहे हैं और ये गिरावट एक अच अला कोछत तक बिकवाली की ही थी अब जब ये एक रियालिटी है कि निफ्टी 8400 के नीचे फिसल सकता है अभी भले इंट्राडेलों से थोड़ा रिकवर हुआ हुआ बट वो थ्रेट है ऐसे में अगले अफते के लिए स्ट्राटेजी क्या है अपकी देखिए मीर हमने मोस जो पुदिशन बनाई है वहाँ पर मुनाफ़ाबांत के साइड में होके बैठना चाहिए मार्किट ओवर सुल्ड है और अगले वी मीर काफी वोलटिलिटी रहेगी अगर कोई भी शाप पुल बैक आएगा तो काफी दिक्कत देखने को मिल सकती है और दूसरा अगर किसी क का लंबी अबदी का नजरीया तो मुझे लगता है कि बाइंग भी करनी चाहिए अगर आप देखें तो फार्मा के अंदर सन फार्मा अर्विंदो फार्मा जिन कंपनी का यूएस में अच्छा बिजनस है वो मोस्ट एफेक्टिट हैं बट दूसरी कई कंपनी जो की इतना नहीं है तो वहाँ पर मुझे लगता है बाइंग करनी चाहिए